प्रश लगाने के लिए भी ब्रश का इस्तमाल कर सकते हैं जी हाँ सही सुना आपने आप सिर्फ ब्रश को मेकप लगाने के लिए नहीं बल्कि मॉस्टराइजर लगाने के लिए भी उसकर सकते हैं अगर ब्यूटी एक्सपर्ट्स की माने तो वह हमेशे यही सला देते हैं कि आपको मेकप के साथ साथ मॉस्टराइजर जैवाब यूज़ करते हैं तो उसे भी ब्रश की सहायता से लगाना चाहिए आज मैं आपके दोस्ट आज आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ कि क्यों करना चाहिए मॉस्टराइजर लगाते साथ में ब्रश का उप्योग टिप नमबर बन है चिकनी तचा पाने के लिए अगर आप मेकप अप्लाइ करने से पहले अपने फेस पर मॉस्टराइजर का यूज़ कर रही हैं तो बहतर यह रहेगा कि आप मॉस्टराइजर को ब्रश की सहायता से अपने फेस पर लगाए ऐसा करने से आपके face पर moisturizer अच्छी तरीके से फैलेगा, पूरा फैलेगा, आपको एक चिकनी तचा मिलेगी और साथ ही साथ consistency भी एक दम सेम मिलेगी मतलब कहीं जादा और कहीं कम moisturizer नहीं मिलेगा साथ ही साथ foundation लगाने से पहले भी आपके face को एक अच्छा base मिल जाएगा नहीं लगती है, कभी जादा तो कभी कब, अगर आप brush की साहता से अपना make-up करेंगे तो वह even looking भी होगा और आपका face अच्छा भी दिखेगा तो हाथों से make-up करने की बजाए brush का इस्तेमाल करें और देखी face में अंतर टिप नमबर 3 है, साफ सुत्रा उपयोग जब आप moisturizer लगाने के लिए brush का उपयोग करती है तो आप अपने face के किसी भी part को specifically make-up कर सकती है जैसे अगर आप हाथ का इस्तेमाल करके अपने face पर moisturizer लगाएंगी तो इस तरीके से लगाएंगी ऐसा करने से कई बार make-up या moisturizer हमारी eyebrow पर भी लग जाता है जो कि बाद में eyebrow का make-up करते समय बहुत बद्दा दिखाय देता है वहीं दूसरे तरफ अगर आप brush का उपयोग करके अपना make-up करेंगी अपना moisturizer लगाएंगी तो आप eyebrow के इससे को छोड़ सकती है अपने होटो के upper lips को छोड़ सकती है ताकि बाद में आपको make-up करने में ज़्यादर परिशानी ना हो टिप no.4 है मुहासों को रोपने में सहायक अगर आप moisturizer लगाते समय ब्रश का इस्तिमाल करती है तो आपका face की टानों से भी बस सकता है अब आप पूछेंगी के face का किटानों से क्या connection है बहुत simple सी बात है जब हम अपने हातों से अपना make-up करते हैं तो कई बार उससे संक्रमन हो सकता है क्योंकि हमारे हातों में कई तरह के germs और bacteria होते हैं जो की हमारे तचा पर लगते के साथ ही reaction करते हैं क्योंकि हमारे face की जो तचा होती है वह बहुत संबेदन शीर होती है इसलिए अच्छा यही रहेगा कि आप moisturizer लगाते समय ब्रश का उपयोग करें टिप नमबर 5 है स्वच्छता हमारे नाखोनों के नीचे का हिसा हमेशा साफ नहीं रहता है उसमें तेर और काफी bacteria रहते हैं जो की normally कोई भी लड़की अपने face पर नहीं चाहेगी इसलिए अच्छा यही रहेगा कि आप brush की साहता से makeup करें moisturizer लगाएं और साफ सुथरा makeup करें और सुच्छता का भी ध्यान रखें सो फ्रेंट्स यह थे वह ट्रिक्स जो moisturizer लगाते समय ब्रश का उपयोग करने से आपकी तचा को किसी भी बिमारी से किसी भी संक्रमेंट से बचा सकते हैं मेरे beauty और health related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजिए